रजत को अरेस्ट करने घर पर पहुंची पुलिस, Savi हुई shocked. वेल जी हाँ, सही सुना आपने। बता दें कि Gum Hai Kisi Ke Pyar Mein के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे ईशा का एक्सीडेंट करने वाले का इंफॉर्मेशन रजत पुलिस को देता है और करता है उसके खिलाफ कंप्लेन। ऐसे में सब कुछ उल्टा रजत पर ही आ जाता है। दरअसल रजत जिस कॉन्टैक्ट नंबर के बारे में पुलिस को बताता है वो नंबर रजत के नाम पर ही रजिस्टर होती है। ऐसे में ईशा का एक्सीडेंट का सारा इल्ज़ाम रजत पर ही आ जाता है और पुलिस घर पर पहुंच जाती है रजत को अरेस्ट करने। वहीं घर वालों के साथ साथ Savi भी रह जाती है हैरान। वेल अब क्या करेगी Savi, आखिर कैसे बचाएगी रजत को जेल जाने से? वेल इसे लेकर आपका क्या है कहना, ये हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और ऐसे ही टेलीविजन से जुड़े लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए serialtwister को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।